Hello students, welcome to our YouTube channel UTUG education. तो देखिए आज की इस वीडियो में अपने करने वाले हैं मेंटल मैथ्स, जो कि chapter 2 के आपके पेंडिंग है। तो मेंटल मैथ्स के सारे क्वेश्चन इस वीडियो में हमने कर लेंगे chapter 2 के। नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपने चैप्टर 3 के मेंटल मैथ्स के क्वेश्चन करेंगे और साथ में जो आपके चैप्टर असाइनमेंट के क्वेश्चन है वो भी जल्दी स्टार्ट करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। What fraction of 25 years of one century, ये बोल रहा है जो 25 इयर्स हैं वो वन सेंचुरी का कितना फ्रैक्शन है। अब वन सेंचुरी मतलब 100 इयर्स, ठीक है, आपको पता होना चाहिए वन सेंचुरी मतलब 100 ईयर। अब 25 इयर्स का कितना फ्रैक्शन है मतलब 25 डिवाइड बाय 100। अब देखिए इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, कट कर लेते हैं। देखिए अगर आपको 25 का टेबल नहीं आता तो इसको 5 के टेबल से कट करते हैं। 5 5 जा 25, 5 2 जा 10 एंड 0 20। अगेन 5 के टेबल से जब आप कट करेंगे तो 1/4। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, 25 year is 1/4 part of 100 year, ठीक है, या फिर 1 सेंचुरी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 2। अब यहाँ पर सिंपली आपको सिंप्लीफाई करना है, तो चलिए देखिए स्टार्ट करते हैं। 1/6 multiply by eighteen by sixty four multiply by sixteen by twenty. अब देखिए टेबल आपको आने चाहिए। 6 के टेबल से देखिए ये गया 3 टाइम्स, 16 के टेबल से ये गया 4 टाइम्स। तो देखिए 1 इंटू थ्री आ गया 3, 4 इंटू ट्वेंटी एटी। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या आ गया, 3/18। नेक्स्ट देखिए student question number 3, what is the reciprocal of. सबसे पहले तो आपको इन टर्म्स को सोल्व करना है, उसके बाद में आपको रेसिप्रोकल बताना है, मतलब 2/9। अब देखिए डिवाइड का साइन है, चेंज करेंगे मल्टीप्लाई के अंदर, और साइन के जस्ट नेक्स्ट वाली टर्म क्या हो जाती है, रेसिप्रोकल हो जाती है 2/1। अब देखो क्या हो जाएगा, 2 into two four, nine into one nine. अब ये तो सिर्फ आया इसका सोल्यूशन, आपसे क्या पूछा है, इस सॉल्यूशन का reciprocal. It means 9/4 is your answer. अब इसे हम मिक्स फ्रैक्शन में भी चेंज कर सकते हैं, कैसे करेंगे देखिए, मिक्स फ्रैक्शन में 2 1/4। अब मैं ये कैसे करते हैं मैं आपको कई बार सिखा चुका हूँ, अगर आपको अभी भी नहीं आया तो comment box में ज़रूर लिखें, तो मैं इसके लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा। नेक्स्ट देखिए question number 4, how much is 3/8 of a day. एक डे का जो है 3/8 क्या होता है। सबसे पहले तो आप इसको कन्वर्ट करेंगे आवर्स के अंदर। वन डे के अंदर कितने आवर्स होते हैं, 24 आवर्स। इसका थ्री एट्थ, थ्री एट्थ मतलब 3/8 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, 8 से ये गया 3 टाइम्स, 3 इंटू थ्री नाइन आवर्स।
तो अ डे का जो होता है आपका थ्री एट्थ क्या होता है, नाइन आवर्स होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर फाइव। अब यहाँ पर आपको बताना है ये ट्रू है या फिर फॉल्स है। तो यहाँ पर देखिए एक वन, वन को आप किसी भी नंबर में डिवाइड कीजिए या मल्टीप्लाई कीजिए, वो नंबर क्या रहता है, सेम रहता है। अगर आप सेवन वन बाई टू के अंदर वन का डिवाइड करेंगे तो भी यही आएगा और वन का मल्टीप्लाई करने पर भी यही आएगा। इट मीन्स जो आपका स्टेटमेंट है वो क्या है, ट्रू है। और ज़ीरो एक ऐसा नंबर है, उसे आप किसी भी नंबर के अंदर ऐड कीजिए चाहे सब्ट्रैक्ट कीजिए, वो आपका नंबर चेंज नहीं होता। लेकिन वन के केस में क्या होता है, वन को अगर आप ऐड करेंगे या सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपका नंबर चेंज हो जाएगा, लेकिन वन से जब आप मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे तो आपके नंबर में कोई भी चेंज नहीं आएगा। अब यहाँ पर देखिए फोर्टीन बाई फिफ्टीन को किससे मल्टीप्लाई करूँ कि वन आ जाए। फोर्टीन बाई फिफ्टीन को जब मैं इसके रेसिप्रोकल से मतलब फिफ्टीन बाई फोर्टीन से मल्टीप्लाई करूँगा तो आपके पास क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। अब इस वन को हम क्या बोलते हैं, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। और ये क्या होता है इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। आपको ध्यान है कि इसका जो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स वो क्या हो जाएगा, फिफ्टीन बाई फोर्टीन। किसी भी नंबर का रेसिप्रोकल उसका क्या होता है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होता है। और इन मल्टीप्लाई करने पर जो आंसर आता है मतलब वन, ये क्या होता है, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी होती है। नेक्स्ट देखिए students question number seven, if a number is greater than one then its reciprocal. देखिए इसका एग्जांपल देता हूं मैं आपको। बात करते हैं फाइव की, फाइव is greater than one. अब फाइव के रेसिप्रोकल की बात करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, वन बाई फाइव। अब वन बाई फाइव मतलब वन का फिफ्थ पार्ट, ये वन से छोटा होगा, डिवाइड करेंगे तो आपके पास यहाँ पर आंसर क्या आ जाएगा, जीरो पॉइंट टू जीरो, जो कि क्या है, लेस देन वन है। तो यहाँ पर क्या आएगा आंसर आपका, लेस। ठीक है, if a number is greater than one then its reciprocal is less than one. ठीक है, यहाँ पर क्या आ जाएगा, less than one. Next question number eight, simplify कर देते हैं। देखिए three by seven minus one by four into four by seven. अब अकॉर्डिंग टू देखिए बोर्ड मास, सबसे पहले हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई। फोर से फोर कैंसिल, आपके पास बचा three by seven minus one by seven. अब जब भी डिनोमिनेटर सेम होता है तो सिंपली क्या करते हैं, डिनोमिनेटर को कॉपी करते हैं और आपके न्यूमरेटर को भी कॉपी करते हैं सेम साइन लगा के। It means two by seven is your answer. I hope आपको समझ में आया होगा क्या किया हमने यहाँ पर। यहाँ पर देखिए डिनोमिनेटर सेम था, हमने सिंपली इसको कॉपी किया और न्यूमरेटर को भी वैसे का वैसे लिखा, वही सिंबल हमने लगाया। थ्री में से वन माइनस करने पर आपका आया टू, तो आपका आंसर क्या हो गया, टू बाई सेवन।
नेक्स्ट देखिए students question number nine, how many fourths are in three. अब इस क्वेश्चन को समझना जरूरी है। फोर्थ का मतलब वन फोर्थ, ठीक है। वन फोर्थ की अगर अपने बात करें, वन के अगर वन फोर्थ करोगे तो कितने आएंगे, फोर। अगर मैं इन वन फोर्थ को ऐड कर दूं तो आपका आंसर क्या आता है, वन आता है, ठीक है। अगर इसी अगर अपने फंडामेंटल देखें कि वन के वन, वन फोर्थ कितने होते हैं, फोर होते हैं, तो थ्री के कितने हो जाएंगे, फोर इंटू थ्री ट्वेल्व। वहीं अगर आपको चेक करना है तो हम क्या करेंगे, three is divide by one by four. अब देखिए रेसिप्रोकल है, डिवाइड में डिवाइड है तो रेसिप्रोकल कर देंगे, it means three into four twelve is your answer. तो यहाँ पर क्या आ रहा है आपकी कितने फोर्थ हैं, थ्री। और स्टूडेंट्स ये आपकी जो क्वेश्चन मेंटल मैथ्स है chapter 2 का ये लास्ट क्वेश्चन है, तो चलिए इसे करते हैं। Aparna had three fifth of a cake, किसी केक का उसके पास कितना पार्ट था, थ्री फिफ्थ पार्ट था। She ate two third of it, what fraction of her cake did she eat, मतलब उसने क्या फ्रैक्शन उसका खा लिया। तो देखिए क्या आ जाएगा, थ्री फिफ्थ का जब हम फाइंड आउट करेंगे टू थर्ड, सॉरी टू थर्ड, तो थ्री से थ्री कैंसल, तो यहाँ पर क्या आया टू फिफ्थ। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, Aparna ate two fifth of the cake. तो स्टूडेंट्स मैं आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप comment box में लिखें, फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you very much.